Doubtnut पर होगा अब आपके सारे फिजिक्स केमिस्ट्री मैथ्स डाउट्स का सफाया। बस अपने फोन से क्वेश्चन की फोटो खींचो, क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। डाउनलोड कीजिए Doubtnut ऐप अभी या फिर व्हाट्सएप कीजिए अपने डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।
इस सवाल में हमारे पास दिया हुआ है कि the ratio of freezing point depression values of 0.01 molar solution of urea common salt and Na2SO4 are. तो हमें रेशियो निकालना है depression in freezing point of जिनका कि कंसंट्रेशन 0.01 मोलर दिया हुआ है, ठीक है। तो हम देखते हैं इन तीनों सॉल्यूशन के लिए हमारा डिप्रेशन इन freezing point कितना आता है। तो डिप्रेशन ऑन freezing point के लिए जो फॉर्मूला होता है डेल्टा टी एफ का, वो क्या हो जाता है, K F into molality into I. तो हम यहाँ पे मान के चलेंगे कि ये एक्वस सॉल्यूशन होता है, तो यहाँ पर 0.01 मोलर है, तो मोलैलिटी को हम मोलैरिटी मान के चलते हैं, ठीक है। Molality is equals to molarity, ठीक है। तो हम देख सकते हैं कंसंट्रेशन सबका सेम है और के एफ जो है वो भी सबका सेम होगा, तो ये सिर्फ और सिर्फ आई पे डिपेंड कर रहा होगा। तो हम देख सकते हैं कि यहाँ पर अगर हम लिखना चले चाहे delta T F of urea, तो वो कितना हो जाएगा, वो हो जाएगा के एफ इंटू मोलैलिटी कितना है 0.01 इंटू आई जो होता है urea के लिए वो 1 होता है, क्योंकि urea के लिए आई जो है वो 1 होता है, क्योंकि ये एक नॉन इलेक्ट्रोलाइट है, ठीक है, नॉन इलेक्ट्रोलाइट है तो आई 1 होगा। उसी तरह अगर हम डेल्टा टी एफ लिखना चाहें NaCl के लिए, तो NaCl के लिए क्या है, वो common salt को NaCl बोलते हैं, 0.01 इंटू टू, क्योंकि आई ऑफ NaCl जो होता है वो कितना होता है, 2 होता है, ये टूट जाता है Na plus plus Cl minus के फॉर्म में, ठीक है। तीसरा जो है वो हमारे पास क्या दिया हुआ है, Na2SO4 के लिए, तो Na2SO4 के लिए हम लिखना चाहें तो ये क्या हो जाएगा, K F into zero point zero one into I जो है Na2SO4 के लिए ये क्या होता है, ये होता है हमारे पास, ये टूट जाता है two N A plus plus S O four two minus के फॉर्म में, तो आई हम देख सकते हैं टू प्लस वन थ्री होगा, तो ये 3 होता है, ठीक है। अगर हम रेशियो अब हमको लिखना है तो रेशियो में क्या होगा, T of urea is to delta T F of N A C L is to delta T F of N A two S O four, ये किसके बराबर होगा, हम देख सकते हैं के एफ सब में सेम है, कंसंट्रेशन सब में सेम है, तो ये दोनों वैल्यूज़ कट जाएंगे और हमारे पास जो बचेगा वो क्या होगा, one is to two is to three, तो ये हमारा आंसर होगा। तो हम देख सकते हैं हमारे पास आंसर में क्या है, थर्ड ऑप्शन जो है वो इसका आंसर है, ठीक है। Thank you.